नमस्कार दर्शकों, स्वागत है आपका India News Sports में। मैं हूं मयंक और आपको बता दूं कि World Test Championship final जो कि सात तारीख यानी कि सात जून 2023 से खेला जाने वाला है, बुधवार से भारत बनाम ऑस्ट्रेलिया ये मुकाबला होगा World Test Championship का फाइनल। और इसको लेकर Tom Moody ने एक बयान दिया है कि उन्हें लगता है कि rohit sharma, जिनका फॉर्म अभी बहुत ही मॉडेस्ट चल रहा है, मतलब उतना खास फॉर्म चल नहीं रहा है, और हमने आईपीएल में भी देखा rohit sharma को काफी स्ट्रगल करते हुए, और Tom Moody का यह कहना है कि Mitchell Starc rohit sharma पर भारी पड़ सकते हैं और जो बैटल है Starc वर्सेस शर्मा, वहां पर Mitchell Starc की जीत होगी। यानी कि उनका मानना है कि World Test Championship के फाइनल में किसी एक इनिंग में तो rohit sharma का जो विकेट है वो Mitchell Starc के नाम आएगा। और हमने जैसा देखा भी था कि बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी जो कि भारत में हुआ था, उसमें भी एक मुकाबले में Mitchell Starc ने बहुत परेशान किया था rohit sharma को। पहले ही ओवर में आपको बता दूं, उस मुकाबले में दो बार rohit sharma आउट हुए थे, लेकिन डीआरएस नहीं लिया गया ऑस्ट्रेलिया के द्वारा, जिसके कारण उन्हें जीवन दान मिला, वो भी दो-दो पहले ही ओवर में Mitchell Starc के। और Mitchell Starc हमेशा से परेशान करते आए हैं और क्योंकि एकमात्र लेफ्ट आर्म पेसर हैं इस बार ऑस्ट्रेलिया की टीम में, और हमने देखा ही है rohit sharma कितना स्ट्रगल करते हैं लेफ्ट आर्म पेसर के खिलाफ, तो कहीं ना कहीं Tom Moody के इस बयान से बहुत सारे एक्सपर्ट्स अग्री भी करते हैं। और अगर मेरी, मेरी बात, अगर मैं अपनी राय दूं तो आपको बता दूं कि rohit sharma के जो स्टैंड, जो स्टांस है, जो शुरुआती समय वो जो स्टांस लेते हैं जहां उनका फुट मूवमेंट बहुत कम होता है, वो उन बहुत बार उनके आउट होने का कारण बनता है लेफ्ट आर्म पेसर्स के खिलाफ, क्योंकि जो एंगलिंग इन बॉल होती है, यानी कि जो एंगल इन करके लेफ्ट आर्म पेसर्स डालते हैं और जो स्विंग मिलती है लेफ्ट आर्म पेसर्स को, और खास करके ड्यूक गेंद से मुकाबला है वो भी इंग्लैंड के ओवल मैदान में, वहां स्विंग तो भाई जबरदस्त ही मिलती है। लेकिन अगर उस स्विंग को कंट्रोल करने के लिए rohit sharma थोड़ा सा स्लैंट स्ट्राइड ले तो शायद हो सकता है कि वो स्विंग को काउंटर कर पाए और लेफ्ट आर्म पेसर्स के अगेंस्ट उतना नहीं फंसे जितना वो अनुमान फंसते हैं। तो आप भी हमें कमेंट सेक्शन में अपनी राय जरूर दीजिए कि क्या Starc वर्सेस शर्मा ये जो बैटल होने वाला है, इसमें rohit sharma Mitchell Starc की गेंदों को अच्छे से टैकल कर पाएंगे या फिर Mitchell Starc rohit sharma पर भारी पड़ने वाले हैं, क्योंकि rohit sharma का जो रिकॉर्ड है लेफ्ट आर्म पेसर के खिलाफ वो अच्छा नहीं रहा है, चाहे वो कोई भी फॉर्मेट हो, लिमिटेड ओवर्स cricket हो, चाहे टेस्ट cricket हो, उनका जो फॉर्म है लेफ्ट आर्म पेसर्स के खिलाफ कभी उतना खास रहा नहीं है। और आप हमें अपनी राय जरूर दीजिए कमेंट सेक्शन में। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए और चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन भी दबाइए। बहुत बहुत शुक्रिया।